दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal को प्रवर्तन निदेशालय ने समन भेजा। दिल्ली के कथित शराब घोटाले में मनी लॉन्ड्रिंग की जांच कर रही केंद्रीय जांच एजेंसी ED ने 4 मार्च को केजरीवाल को पूछताछ के लिए बुलाया। इससे पहले केजरीवाल को 7 समन भेजे जा चुके हैं, लेकिन उन्होंने उन्हें अवैध बताया और पेश नहीं हुए। ऐसे में अब ED ने 8वां समन भेजा है। दिल्ली की आबकारी नीति में घोटाले के आरोप लगे उन पर इस मामले में सीबीआई जांच कर रही है। वहीं इस केस में मनी लॉन्ड्रिंग के एंगल से ED जांच में जुटी है। केंद्रीय एजेंसी ने अब तक इस मामले में आपके दो बड़े नेताओं और मनीष सिसोदिया और संजय सिंह को गिरफ्तार किया। ED केजरीवाल को बुलाने के लिए 7 समन भेज चुके हैं। इससे पहले ED ने 22 फरवरी को केजरीवाल को 7वां समन भेजकर 26 फरवरी को पूछताछ के लिए बुलाया था, लेकिन केजरीवाल पेश नहीं हुए। आम आदमी पार्टी ने कहा था कि मामला कोर्ट में लंबित है और उसकी सुनवाई 16 मार्च को है। ED को रोजाना समन भेजने की जगह कोर्ट के फैसले का इंतजार करना चाहिए। दिल्ली सरकार ने 17 नवंबर 2020 को नई शराब नीति लागू की थी। 22 जुलाई 2022 को राज्यपाल वीके सक्सेना ने एक्साइज पॉलिसी में कथित नियम उल्लंघन और खामियों की शिकायत पर सीबीआई जांच की सिफारिश की थी। दरअसल दिल्ली के मुख्य सचिव की रिपोर्ट में दावा किया गया था कि शराब लाइसेंसधारियों को अनुचित लाभ देने के लिए शराब नीति के नियमों का उल्लंघन किया था। विवाद बढ़ने के बाद 28 जुलाई 2022 को आबकारी मंत्री मनीष सिसोदिया ने विभाग को पुरानी आबकारी नीति लागू करने का आदेश दिया था। अगस्त 2022 को सीबीआई ने इस मामले में एफआईआर दर्ज की। इस केस में ED की एंट्री 22 अगस्त 2022 को हुई। 26 जनवरी फरवरी को सीबीआई ने मनीष सिसोदिया को गिरफ्तार किया। 4 अक्टूबर को संजय सिंह की गिरफ्तारी हुई। उसके बाद से ही आम आदमी पार्टी के नेताओं को डर है कि arvind kejriwal को भी जेल की सलाखों के पीछे भेजा जा सकता है। इस बीच खबर सामने आई कि दिल्ली ने आम, दिल्ली के आम आदमी पार्टी ने लोकसभा उम्मीदवार घोषित कर दिए। कुरुक्षेत्र के लिए भी जो 4 सीटें आम आदमी पार्टी को मिली है, उसमें उन्होंने पूर्वी दिल्ली से कुलदीप कुमार को, पश्चिमी दिल्ली से महाबल मिश्रा को, दक्षिण दिल्ली से सहीराम पहलवान को और नई दिल्ली से सोमनाथ भारती को उतारा है। आपको बता दें कि महाबल मिश्रा पूर्व सांसद हैं और कुलदीप कुमार, सहीराम पहलवान और सोमनाथ भारती विधायक हैं और कुरुक्षेत्र से सुशील गुप्ता को उतारा जो कि पूर्व सांसद रहे हैं। अब देखते हैं केजरीवाल को रोकने के लिए क्या-क्या हथकंडे अपनाए जाते हैं।